और बी वाई चंद्रचूड़ जो है वो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश है। डी वाई चंद्रचूड़ जो है वो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश है, वर्तमान में जो है वो
हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से Gtech poly यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। मैं राकेश कुमार आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने देखा हुआ था कि क्लासिफिकेशन हम कर रहे थे बिल्डिंग का, ठीक है। तो हमने कहा था कि नेशनल बिल्डिंग कोड ही हमें गाइड करता है कि सर हमें बिल्डिंग में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। एक ऐसी बॉडी है जो हमें ये बताती है कि हमें बिल्डिंग में क्या-क्या टर्म्स को फॉलो करना है, जो मान्यताएं हैं, जो एजम्पशन है, एप्लीकेशन है, उसे हमें क्या करना है, फॉलो करना है, ठीक है। हेलो गुड इवनिंग, ठीक है, ओके, ठीक है, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, ठीक है इंद्रेश, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं, अन्नू गुड इवनिंग, ठीक है। तो हम लोगों ने देखा हुआ था यहाँ पे कुछ टर्म्स को हम लोगों ने यहाँ पे देखा हुआ था कल, अब उसी के आगे हम बढ़ेंगे, ठीक है। तो हम लोगों ने देख लिया था कुछ यहाँ पे टर्म्स, अब हम आगे बढ़ेंगे। बी सी डी तक हो गया था, हम ई तक पढ़ चुके थे, ठीक है। यानी बिजनेस बिल्डिंग तक हम लोगों ने कल स्टडी कर लिया था, अब हम उससे आगे बढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे मर्सेंटाइल बिल्डिंग की, ठीक है। वर्ग एफ, अगर हम बात करें, जब हम क्लासिफिकेशन कर रहे हैं बिल्डिंग की, तो उस बिल्डिंग में अगर हम यहाँ पे बात करें वर्ग एफ की, तो इसमें जितनी भी मर्सेंटाइल बिल्डिंग आती हैं सारी की सारी क्लास या वर्ग एफ में आती हैं, ठीक है। अब पढ़ते हैं कि क्या होता है। Sonu, Avesh, good evening, good evening, good evening Avesh, ठीक है, वेरी गुड, ठीक है। देखते हैं हमने क्या कहा कि थोक या फुटकर सामान बेचने या प्रदर्शित करने के लिए दुकानें या कोऑपरेटिव स्टोर हो गया या डिपार्टमेंटल स्टोर हो गया, शोरूम आदि के भवन इस वर्ग में आते हैं। कहने का सेंस ये है कि दुकान, कोऑपरेटिव स्टोर, डिपार्टमेंटल स्टोर और शोरूम एग्जाम्पल हैं किसके, मर्सेंटाइल बिल्डिंग के, ठीक है। अब अगर हम बात करें यहाँ पे इसी के आगे कि सामान के विक्रय से संबंधित कार्यालय तथा स्टोर आदि दुकान के भवन में ही बने हो तो उन्हें भी इसी वर्ग में रखा जाता है, ठीक है। तो हमने ये देखा बेसिकली कि सर मर्सेंटाइल बिल्डिंग में वो आते हैं जैसे दुकान हो गए, कोऑपरेटिव स्टोर हो गए, डिपार्टमेंटल स्टोर हो गए, या फिर अगर हम बात करें शोरूम हो गए, ये सारे के सारे हमारे मर्सेंटाइल यानी वाणिज्यिक जो हमारे भवन में आते हैं, ठीक है। Good evening Sonu. Building for shop Cooperative stores, departmental stores, ठीक है, showrooms ETC for selling और displaying goods in wholesales और rental come under this category. If office and stores related to sale of goods are built in the shop building itself, then they are also kept in this category में रखा जाता है। ठीक है, अब हमने देखा ये F, अब G कैटेगरी। ठीक है, क्लास जो हमारा या वर्ग G है उसमें सारी की सारी जो बिल्डिंगें होती हैं वो इंडस्ट्रियल बिल्डिंग होती हैं। ठीक है, इंडस्ट्रियल का मत-, मतलब है औद्योगिक भवन। इससे पहले भी हमने औद्योगिक के बारे में बात किया था। ठीक है, तो अब अगर बात करें यहाँ पे ऐसे भवन जिनमें आ, जिनमें अथवा जिनके किसी भाग में वस्तुओं के उत्पादन संबंधी प्रक्रियाएं, कल पुर्जे जोड़ना अर्थात असेंबली आदि कार्य होते हैं, औद्योगिक भवनों की श्रेणी में आते हैं। अगर इसका एग्जाम्पल बात करें तो क्या आती है, फैक्ट्री जितनी होती हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट आप जानते होंगे कि जैसे फैक्ट्री के अंदर अगर हम सिविल से बात करें तो जैसे सरिया बनता है, सीमेंट बनता है, लाइम वगैरह बनते हैं, ठीक है ना, जो बन के आते हैं, या और भी मटेरियल बनते हैं, सारे के सारे इंडस्ट्री के अंदर अगर बन रहे हैं तो ऐसे क्या है, हमारी भवनें क्या कहलाती हैं, सारी की सारी वर्कशॉप जॉब करते हैं, मिल हो गया या कारखाने, इस वर्ग के प्रमुख उदाहरण हैं। ठीक है, हमने यहाँ कहा कि इंडस्ट्रियल बिल्डिंग में वो सारी बिल्डिंग आ जाएँगी जहाँ पे उत्पादन या फिर बिजनेस से रिलेटेड हमारी कोई भी एक्टिविटीज हो रही है, that building comes under the industrial building. अब इसी का इंग्लिश वर्जन क्या है कि those buildings in which और in any part of which the process related to production of good, यानी प्रोडक्शन ऑफ गुड हो रहा है या फिर असेंबल ऑफ पार्ट हो रहा है, जैसे फोर व्हीलर वगैरह होती है, जो गाड़ियाँ होती हैं उसके पार्ट्स क्या होते हैं, असेंबल होते हैं, तो जो असेंबल होते हैं वो कहाँ होते हैं, ठीक है, वो सारी की सारी आती है औद्योगिक भवन में, ठीक है, इंडस्ट्रियल बिल्डिंग के अंदर आ जाती हैं। Take place come under the category of industrial buildings, factories, workshop, mills and factories etc are the main example of this category. तो हम लोगों ने देखा कि ये सारे के सारे क्या हैं, एग्जाम्पल हैं क्लास या वर्ग जी के, औद्योगिक भवन इसके अंतर्गत आते हैं। ठीक है, good evening Avesh, Sonu Gautam good evening. आप लोग एक बार शेयर करें, आप लोग एक बार शेयर करें इसे, इस सेशन को आप लोग शेयर ही नहीं करते, ठीक है। अब देखिए वर्ग एच, भंडारण भवन, स्टोरेज बिल्डिंग। जैसे कहते नहीं है कि कोल्ड स्टोरेज में बहुत सारे सामान रखे जाते हैं, फल वगैरह भी रखे जाते हैं, सब्जी भी रखे जाते हैं, और भी कोई ऐसा चीज़ है जो बाहर मतलब एक टेम्परेचर देना ही देना ज़रूरी है, तो सारे के सारे क्या आते हैं, कोल्ड स्टोरेज के अंदर आते हैं। तो इसी का यहाँ पे अगर हम बात करें कि इस वर्ग में क्या है, अति ज्वलनशील पदार्थ होते हैं, जैसे हाईली, ठीक है, इन्फ्लेमेबल मटेरियल या विस्फोटक सामग्रियों यानी एक्सप्लोसिव को छोड़कर, ठीक है, को छोड़कर अन्य सभी प्रकार के सामानों के भंडारण में प्रयोग किए जाने वाले भवन आते हैं। गोदाम हो गया, वेयर हाउस हो गया, कोल्ड स्टोरेज हो गया, देखिए कोल्ड स्टोरेज बोला जाता है, ठीक है, वेयर हाउस हो गया, गोदाम हो गया, माल गोदाम हो गया, अनाज के भंडारण हो गया, यानी हगर, यानी यहाँ क्या है कि जहाँ हवाई, इसको हैंगर जैसे बोलते हैं, हैंगर, ठीक है ना। हैंगर क्या होता है, जहाँ पे हवाई जहाज को खड़ा किया जाता है, ठीक है ना। जैसे आप फोर व्हीलर वगैरह के लिए क्या होता है, पार्किंग वगैरह नहीं होता, ऐसे ही हवाई जहाज वगैरह के बनने के लिए, रखने के लिए क्या होता है, स्पेस होता है। उस स्पेस को, जगह को हम क्या कहते हैं, हैंगर के नाम से जानते हैं, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। Good evening G K by motivational video, Himanshu Kumar good evening. अब आगे बढ़ते हैं। अब इसी का क्या है, इंग्लिश वर्जन है। This category includes building used for storing all type of goods except highly inflammable materials and explosive material. Warehouse हो गया, अगर हम बात करें यहाँ पे, ठीक है, वेयर हाउसेस हो गए, cold storage, goods, warehouses, grains store, hangar, ठीक, where airplanes are parked, etc are the main example of this category. इस कैटेगरी में, किस कैटेगरी में, एफ, सॉरी, एच कैटेगरी में क्या है, एग्जाम्पल होते हैं, ठीक है ना। इस जो आप क्लासिफिकेशन कर रहे हैं बिल्डिंगों का, उस बिल्डिंग में आपका सबसे इंपॉर्टेंट जो टर्म्स होता है वो होता है उस क्लासिफिकेशन का एग्जाम्पल, ठीक है ना। जैसे अगर कोई पूछेगा कि बताइए क्लास ए आपने पढ़ा हुआ है तो उसमें कौन-कौन सी बिल्डिंग आती है, तो आपको एग्जाम्पल बताना होगा, ठीक है। ऐसे ही इस जो हम क्लासिफिकेशन कर रहे हैं ऑक्यूपेंसी के आधार पर, इसमें इंपॉर्टेंट क्या होता है आपका एग्जाम्पल, ठीक है। Good evening, good evening to all of you. आप लोग एक बार शेयर करें, आप लोग एक बार शेयर करें सेशन को ताकि इंजॉय हो थोड़ा, ठीक है। पढ़ाई वढ़ाई आप लोगों की चल रही है थर्ड सेमेस्टर की कि नहीं चल रही है?
चलिए क्लास आई, आई तक ही हमें पढ़ना था, मैंने बताया था। जोखिम युक्त भवन यानी हजार्डियस बिल्डिंग, हजार्डियस का मतलब ही है जोखिम वाला, ठीक है, जहां पे जान माल को खतरा है, बहुत ही सेंसिटिव जोन है, बहुत ही डेंजरस जोन है, हजार्डियस जोन है, वहां पे जितनी भी ऐसी जितनी भी बिल्डिंग्स आती हैं जहां पे जैसे पटाखे वगैरह हो गए या कोई केमिकल फैक्ट्रीज वगैरह हो गई, सारी किसके अंदर आती हैं, हमारी क्लास आई यानी वर्ग आई के अंतर्गत आती हैं सारी की सारी बिल्डिंग्स। ठीक, अब देखिए इस वर्ग के अंतर्गत अति ज्वलनशील, विस्फोटक, विषैले व स्वास्थ्य के लिए हानिकारक पदार्थ के भंडारण आते हैं, क्योंकि हजार्डियस नाम से ही पता चल रहा है कि जोखिम है। रख रखाव, उत्पादन या प्रक्रम में प्रयुक्त होने वाले भवन आते हैं। इन भवनों में अग्निकांड, विषैली गैस के रिसाव या विस्फोट आदि के कारण जोखिम हो सकता है। पेट्रोल जैसे हो गया, मिट्टी का तेल हो गया, या फिर डीजल के डिपो हो गए, विभिन्न प्रकार की गैसें हो गई, अम्ल जिलेटिन हो गया और अन्य विस्फोटक पदार्थ के भंडारण में प्रयुक्त भवन, आतिशबाजी के उत्पादन व भंडारण में प्रयोग होने वाले भवन आदि इस वर्ग के प्रमुख उदाहरण है। ठीक है, मोटी मोटा हमने इसमें ये देखा कि सर जो वर्ग आई है उसमें हम जितनी भी जोखिम भरी बिल्डिंगें हैं, भवनें हैं, सारी हम बता देंगे, जहाँ पे केमिकल का काम हो रहा है, जहाँ पे कोई विषैली गैस का काम हो रहा है, या फिर कोई ऐसा है जो हमारे अग्निकांड यानी बहुत आग वगैरह, फायर वगैरह का काम चल रहा है वहाँ पे, तो हम वहाँ पे क्या करेंगे, ऐसी सारी बिल्डिंग्स को हम कहेंगे कि सर ये सारी की सारी बिल्डिंग हमारी वर्ग आई के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, आप लोगों ने शेयर कर दिया, हिमांशु, इंद्रेश, सोनू, आवेश, आप सब लोग एक बार शेयर कर देंगे, अपने स्टेटस में लगा देंगे, ठीक है, लिंक को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे कनेक्ट हो। चलिए अब अगर हम बात करें यहाँ पे भवन के विभिन्न घटक, ठीक है, अब हम यहाँ पे बात करेंगे किसकी, भवन के विभिन्न घटक की, यानी डिफरेंट पार्ट ऑफ बिल्डिंग। आप जानते हैं कि जो भवन है उसमें डिफरेंट क्या होते हैं, पार्ट होते हैं। पार्ट का मतलब क्या होता है कि जैसे आप फाउंडेशन का काम किए, फिर उसके बाद आप प्लिंथ पे गए, डीपीसी काम किए, फिर सुपर स्ट्रक्चर में ईंट जुड़ाई किए, फिर खिड़की का काम होता है, फिर दरवाजे का काम होता है, फिर हम क्या करते हैं सनरूफ वगैरह लगाते हैं, फिर छत तक जाते हैं। मतलब डिफरेंट डिफरेंट क्या होते हैं पार्ट्स मिलके एक भवन तैयार होता है। ठीक है, तो उस भवन में जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट होते हैं, टर्म्स हैं, उन्हीं को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। आप देख पा रहे हैं कि ये घर है, ठीक है। अब इस घर में आप देख पा रहे होंगे कि ये क्या है, फाउंडेशन, ठीक है,
हाई कोर्ट में
ये क्या है, फाउंडेशन, ठीक है। ये देख पा रहे हैं आप, यहां से आ रहा है ग्राउंड फ्लोर, ये क्या है, स्टेयर, यानी ये स्टेप बने हुए हैं, ठीक है ना, इस तरीके से स्टेप है, तो इस ये क्या है, स्टेयर, स्टेयर है। फिर ये क्या है, फ्लोर है, फ्लोर। फिर ये क्या है, टेरेस, टेरेस, ये क्या है, टेरेस है। फिर ये क्या है, रेलिंग है। ये क्या है, फर्स्ट फ्लोर है, ये क्या है, फर्स्ट फ्लोर। तो हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि डिफरेंट डिफरेंट के क्या है, ये क्या है, वॉल है, ये क्या है, रूफ है, ये क्या है, सर्विस, बिल्डिंग सर्विस है, ये क्या है, सीलिंग है, ये बिल्डिंग फिनिशेस है, ये क्या है, पिलर है, ये क्या है, डोर है, दरवाज़ा है, ठीक है, ये विंडो है, ये ये हमारा प्लिंथ है, ठीक है। यानी डिफरेंट टाइप के पार्ट को मिला के, ठीक है, क्या बनता है हमारा, एक भवन कंप्लीट तैयार होता है, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे बात करें, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, अगर हम यहाँ पे बात करें कि जो बिल्डिंग फिनिशेस हो गए या पिलर्स हो गए, ठीक है, तो ये डिफरेंट टाइप्स के जितने भी हमारे कंपोनेंट हैं, सारे के सारे कंपोनेंट किसके हैं, यानी पार्ट है भवन के, ठीक है। अब वन बाय वन इसके बाद हम इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब देखेंगे, अब हम इसमें क्या करने वाले हैं, डिफरेंट पार्ट के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आप क्रॉस सेक्शन यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले ये क्या है, RCC का काम हुआ, देन ये क्या है, फुटिंग है, ये हमारा RCC वर्क है, ठीक है, ये हमारा क्या है, पीसीसी, ठीक है, कंक्रीटिंग वर्क हुई। फिर ये हमारा क्या है, फुटिंग है, ठीक है। और यहां से हम क्या कह रहे हैं इसको, यहां से लेके यहां तक की हाइट फाउंडेशन, ये क्या है, फाउंडेशन, ठीक है, न्यू।
नींव। इसके बाद फिर हमने यहाँ पे देखा कि हम आगे बढ़ेंगे, फिर प्लिंथ लेवल आएगा, फिर डीपीसी आएगा, फिर ब्रिक वॉल आएगी, फिर हम आगे बढ़ते जाएँगे और इसी तरीके से क्या होगा, डिफरेंट टाइप के हम अपने बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के जो भी हमारे पार्ट हैं वो क्या होंगे, असेंबल होके हम हमारा भवन एक प्रोसेस में क्या है आ जाएगा, ठीक है, तैयार हो जाएगा। Best motive motivational good evening, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखिए आप, सबसे पहले अभी हमने बताया कि सबसे पहले हम किसकी बात करने वाले हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे बात करने वाले हैं किसकी, हम बात करने वाले हैं यहाँ पे फाउंडेशन की, ठीक। सबसे पहला हम बात करेंगे किसकी, फाउंडेशन की, ठीक है। फाउंडेशन, अगर हम बात करें यहाँ फाउंडेशन की, तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमारा जो फाउंडेशन है वो क्या है,
तो क्या है? तो
ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे तो किसकी बात हो रही है, फाउंडेशन की। चलिए समझते हैं फाउंडेशन क्या होता है। फाउंडेशन आप लोगों ने बिल्कुल नाम सुना होगा, जब आपका घर बनता है तो सबसे पहले कहते हैं ना कि नींव का काम चल रहा है। किसका काम चल रहा है, नींव का काम चल रहा है, ठीक है। बहुत सिंपल टर्म है, हर लोग, हर आप लोग जितने भी हैं यहाँ पे, सुनील सेन गुड इवनिंग, आप लोग हर लोग जानते हैं कि सबसे पहले नींव का ही काम होता है, ठीक है। तो पढ़ते हैं कि नींव का काम क्या है, यहाँ पे समझते हैं डेफिनेशन को। संरचना का वह भाग जो भूमि तल से नीचे बनाया जाता है, यानी जमीन से खुदाई ही तो किया जाता है, जमीन के नीचे काम किया जाता है, ठीक है। जैसे प्रॉपर जमीन है उसको हम क्या करते हैं, खुदाई करते हैं, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा। तो उसको हम क्या कह रहे हैं, उसी को हम कह रहे हैं फाउंडेशन, नींव। और अधिरचना यानी सुपर स्ट्रक्चर का भार, सुपर स्ट्रक्चर का मतलब क्या है कि ग्राउंड लेवल के ऊपर ऊपर जितना भी हमें चीज दिखाई देता है, मतलब घर के सामने हम खड़े हो जाएँ या किसी साइड में खड़े हो जाएँ, जो चीज हमें जहाँ तक दिख रही है दैट is क्या कहलाती है, सुपर स्ट्रक्चर कहलाती है, ठीक है। तो उसी को यानी सुपर स्ट्रक्चर का भार अथवा मृदा पर स्थानांतरित करता है। इसका मतलब क्या है कि जो स्ट्रक्चर है सुपर स्ट्रक्चर यानी जो हमारा घर है, ठीक है, उसका भार कहीं ना कहीं मिट्टी पे तो आ ही रही है। उस मिट्टी के द्वारा हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे कि जो मिट्टी है वो मृदा पर स्थानांतरण करती है, यानी सॉइल पे सारा का लोड क्या होता है, ट्रांसफर होता है, ठीक है। तो उसी को हम क्या कह रहे हैं कि यहाँ पे सर हम उसी को फाउंडेशन कहते हैं। जो फाउंडेशन के ऊपर सॉइल पे जो सुपर स्ट्रक्चर का लोड आता है, दैट लोड को जो सहने की शक्ति होती है वो किसमें होती है, मृदा में होती है, वो उसी को हम क्या कह रहे हैं यहाँ पे, न्यू कह रहे हैं, ठीक है।
अब चलिए देखते हैं। अब इसके बाद अगर हम बात करें, भार वाही दीवारों तथा खंभों के नीचे नींव बनाई जाती है। ध्यान देंगे, भारवाही मतलब भारवाही का मतलब ऐसा वॉल जिसके ऊपर लोड आ रही है, लोड को बियर कर रहा है, ठीक है ना। जैसे ब्रिक्स का कोई वॉल है, इसके ऊपर क्या है, छत का लोड आ रहा है तो वो बियर कर रहा है, तो भारवाही दीवार या कोई खंभा यानी पिलर के नीचे नींव बनाई जाती है, ठीक है। अगर दीवार है या कोई पिलर है, अगर उस पर लोड आ रहा है तो उसके नीचे हम क्या करते हैं, खुदाई करते हैं, नींव बनाते ही बनाते हैं। बड़ी सिंपल सी चीज़ है, आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा जब आपका घर बना होगा या आसपास में कहीं ना कहीं कंस्ट्रक्शन का काम तो बहुत तेज़ी सब चल ही रहा है, ठीक है। तो आप डेली लाइफ से इसको क्या कर सकते हैं, रिलेट भी कर सकते हैं कि हाँ सर मैंने देखा हुआ है, ठीक। फिर इसके बाद साधारण भवनों के लिए खसकेदार या फैलाव नींव बनाई जाती है, ठीक है। इसके लिए हम क्या करते हैं, खसकेदार या फैलाव नींव को हम बनाते हैं, ठीक है। ये टाइप ऑफ फाउंडेशन है, इसके बारे में हम क्या करेंगे आगे डिटेल में पढ़ने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। That part of the structure which is built below the ground level, ground level के नीचे जो हमारा पार्ट बनाया जाता है, काम किया जाता है, and the transfer the weight of the super structure below, यानी सुपर स्ट्रक्चर का भार क्या है उसके बिलो यानी नीचे क्या किया जाता है, स्प्रेड किया जाता है, हाँ, on the soil is called foundation. Foundation are made under load bearing wall बनाया जाता है या पिलर फॉर सिंपल बिल्डिंग। अगर सामान्य बिल्डिंग है तो उसमें अभी हमने बताया कि पोरस या डिस्पोज फाउंडेशन का यूज किया जाता है, ठीक है। Good evening Uttam, good evening. तो पहला हमारा क्या रहा, पहला हमने देखा यहाँ पे न्यू के बारे में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। चलिए दूसरा क्या है, प्लिंथ, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें यहाँ पे तो दूसरा क्या है इंपॉर्टेंट हमारा, प्लिंथ, ठीक है। प्लिंथ, प्लिंथ क्या होता है यहाँ पे पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा कि सर भवनों के भीतर वर्षा जल यानी जो पानी बरसता है वो हमारे भवन के अंदर, हमारे बिल्डिंग के अंदर ना चला जाए, ठीक है। पता चला पानी बरस रहा है और हमारे घर के अंदर पूरा क्या है, बाढ़ आ गया है घर के अंदर, तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
सुपर स्ट्रक्चर क्या होता है सर? सुपर स्ट्रक्चर वो होता है जिसको हम अपने घर के बिल्डिंग के किसी भी कोने में खड़ा हो जाएं, आगे सामने आजू बाजू कहीं से भी हो जाएं, जो चीज़ हमें दिखाई दे रही है, ठीक है। फाउंडेशन आपको दिखाई देता है क्या? नहीं देता है, ठीक है ना। तो जो चीज़ें हमें दिखाई देती है, यानी जो मिट्टी यानी ग्राउंड लेवल के ऊपर ऊपर जितनी भी बिल्डिंग का हमारा काम हुआ है, दीवार बना हुआ है, जितनी भी काम हुई है, सारा का सारा सुपर स्ट्रक्चर कहलाता है, ठीक है। फाउंडेशन हमें नहीं दिखाई देता, इसीलिए उसे हम क्या कहते हैं कि फाउंडेशन को हम सुपर स्ट्रक्चर में काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। उत्तम मिश्रा आपने डिलीट कर दिया, आपने, आपका क्वेश्चन वैसे ठीक था, कंपटीशन में भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। भवनों के भीतर वर्षा जल, पानी अगर बरस रहा है तो पता चला कि हमारे घर में ना आ जाए, ठीक। वर्षा जल, बाढ़ का पानी, धूल मिट्टी जो बहुत उड़ता रहता है, छोटे मोटे रेंगने वाले कीड़े मकोड़े जो छोटे छोटे होते हैं, ठीक है, तो वो क्या होते हैं, कीड़े मकोड़े को घुसने से रोकने के लिए भवन का जो फर्श होता है, फ्लोर होता है, उसको हम क्या करते हैं, ग्राउंड फ्लोर, उसको भूमि के तल से कुछ ऊपर बनाया जाता है। बनाया जाता है, कितने लोगों के घर पे बनाया गया है ये बताएंगे कमेंट करके। ऐसे कितने बच्चे हैं जिनके यहाँ क्या है, ग्राउंड लेवल से ऊपर करके ये प्लिंथ बनाया गया है, ठीक है, कमेंट करेंगे आप। अब देखिए, फर्श तल तथा भूमि तल के बीच दीवारों की ऊंचाई को ध्यान देंगे, क्या कह रहे हैं, जो फ्लोर का लेवल है और जो ग्राउंड लेवल का है उसके बीच में जो दीवारों की ऊंचाई को भवन की कुर्सी यानी प्लिंथ कहते हैं। समझ में आ गया होगा आपको कि सर आप ये कह रहे हैं कि फ्लोर लेवल, जैसे ये ग्राउंड लेवल और ये फ्लोर लेवल दोनों है, इसके बीच में कुछ ना कुछ हम क्या करते हैं, हाइट को रखते हैं, ठीक है, कुछ ना कुछ हम हाइट को रखते हैं, ठीक है, थर्टी सेंटीमीटर, एक फीट, डेढ़ फीट रखते हैं, ठीक है। अब ये जो हाइट है, इसी हाइट को हम क्या कह रहे हैं सर, इसी हाइट को हम क्या कह रहे हैं, प्लिंथ, ठीक है। अब अगर हम बात करें यहाँ पे कुर्सी, भवन की सुंदरता भी बढ़ाती है तथा इसके भव, इसको क्या करती है, भव्यता, यानी देखने में भी बढ़िया लगता है, ठीक। भवन की जल निकासी ड्रेनेज के लिए भी फर्श तल का भूमि तल से कुछ ऊंचा होना आवश्यक है। सामान्यतः आ गया, सामान्यतः जो कुर्सी तल होता है भूमि तल से 30 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर तक रखा जाता है, यानी 1 फीट से लेके 2 फीट तक रखा जाता है। ठीक, इंग्लिश वर्जन में क्या है? To prevent rain water, flood, dust, धूल and small crawling insects from the entering inside the building, the ground floor of the building is made slightly above the ground level. Ground level से थोड़ा सा ऊपर रखा जाता है। The height of the wall between the floor level and the ground level is called the plinth of the building. The chair, the chair in, uh, enhances the chair enhances the beauty of the building and give its grandeur. For drainage of the building, it is necessary for the floor level to be slightly higher than the ground level. Generally क्या किया जाता है, इसकी जो हाइट ली जाती है वो बेस से कितना ली जाती है, थर्टी टू सिक्सटी सेंटीमीटर ली जाती है, यानी 1 से 2 फीट ली जाती है। ठीक है, कुर्सी तल, प्लिंथ का हिंदी होता है कुर्सी तल। ठीक है, तो उसे हम क्या कहेंगे, कुर्सी तल। ये लिखा हुआ है कुर्सी। ठीक है, तो इसे कहा जाता है। ठीक है, I hope आपको समझ में आया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आता है डैम्प प्रूफ कोर्स। ठीक है, डीपीसी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ज़्यादा सवाल पूछा गया है। आप प्रीवियस ईयर अगर आप लगाते होंगे तो आप उठा के देखेंगे कि बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से आए हुए हैं, प्लिंथ से ही आए हुए हैं। ठीक है, good evening, good evening Vijay. Seal रोक रद्दा हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं डैम प्रूफ कोर्स। अब डैम प्रूफ कोर्स यानी सील रोक रद्दा, यानी जब अगर हमारी बिल्डिंग में सीलन ना आए, इसके लिए एक हम पतला सा 2.5 सेंटीमीटर का एक पतला सा क्या करते हैं, प्लिंथ लेवल पे एक लेप बिछा देते हैं, ठीक है, बिटुमिन का, ताकि हमारे घर में सीपेज वगैरह यानी सीलन ना आए। ठीक है, पानी का रिसाव हमारे जो दीवार है या जो हमारा दीवार से ऊपर ना जाए, ताकि हमारा बिल्डिंग क्या है, सेफ बचा रहे। खासकर वाटर जहाँ पे पानी वगैरह लॉगिंग होता है वहाँ पे इसका विशेष ध्यान दिया जाता है। ठीक है, चलिए तो अब इसको समझेंगे क्या होता है। केस की प्रक्रिया यानी कैपिलरिटी, कैपिलरी एक्शन या कैपिलरिटी तथा अन्य कारणों से अवभूमि की नमी नींव व प्लिंथ से होकर ऊपरी दीवारों तथा भवन के अन्य भागों में चढ़ने लगती है, जिसे सीलन कहते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात है कि अगर वॉल में क्या होगा, अगर वहां पे पानी वगैरह आएंगी, ठीक है, पानी के वाटर के कांटेक्ट में आएंगी, अगर हम डीपीसी नहीं करेंगे तो क्या होगा, हमारी बिल्डिंग में जो वॉल वगैरह है उस पर सीलन स्टार्ट हो जाएगा और फिर क्या होगा, जो हमारी बिल्डिंग होगी वो खराब होना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं। सीलन के कारण दीवारों पर बदनुमा धब्बे पड़ जाते हैं। आप लोगों ने देखा होगा, इस बात को गौर किया होगा, जहां पे ना पानी लग जाता है दीवार में, वहां पे धब्बे धब्बे पड़ जाते हैं, वाइट वाइट सा पैचेस दिखने लगते हैं। ठीक है, ये किसके कारण होता है, सीलन के कारण होता है। उसका रोकथाम क्या है, डीपीसी। अब बन जाते हैं। और फिटिंग क्या होने वाली है, नष्ट होने लगती है। सही बात है, सीलन आएगी तो क्या होगा, नष्ट ही होगा, प्रॉब्लम जनरेट होगा ही। सीलन को ऊपर चढ़ने से रोकने के लिए, अगर सीलन को ऊपर चढ़ चढ़ रहा है, अगर हम चाह रहे हैं कि नहीं सीलन हमारे बिल्डिंग में ना आए, तो हमें क्या करना पड़ेगा, डीपीसी को रद्दा का लगाया जाता है। ठीक है, डीपीसी हमें प्रोवाइड करना पड़ेगा। रद्दे में सामान्यतः जो रद्दा हम करेंगे, यानी हम जो लेप पोतेंगे उसकी बात हो रही है। सीमेंट कंक्रीट में सील रोधक पदार्थ, ठीक है, सील रोधक पदार्थ को मिलाकर हम प्रयोग करेंगे, जिसको हम शॉर्ट में डीपीसी वगैरह भी डीपीसी बोलते हैं, डैम प्रूफ कोर्स, सील रोक रद्दा कहते हैं। ठीक है, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। टिप्पणी कीजिए में ये आ सकता है डैम प्रूफ कोर्स, जैसे दे देगा कि टिप्पणी कीजिए, पांच पॉइंट दे देगा कि फाउंडेशन बताओ, डीपीसी बताओ, तो उसमें डीपीसी जरूर आएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब अगर बात करें यहाँ पे अधिरचना, जिसमें दीवारें व प्रस्तंभ यानी वॉल एंड पिलर, ठीक है, वॉल यानी दीवार, पिलर आप जानते हैं जो वर्टिकल हमारे जितने भी मेंबर होते हैं, ठीक है, जो फर्मा में हम क्या करते हैं, कास्ट करते हैं पिलर। तो अब अगर हम बात करें यहाँ पे कि सर वॉल और पिलर के बारे में बताएंगे, तो हमने क्या कहा कि छत को आधार प्रदान करने के लिए, यानी अगर छत किसी चीज पे अगर टिकेगा, कोई बेस चाहिए ना छत को। जैसे छत अगर जब हम बनाते हैं तो पहले क्या करते हैं, या तो दीवार खड़ा कर लिए, या फिर आज के टाइम में क्या हो रहा है कि सर हम पिलर वगैरह का कॉलम वगैरह बना के और इस फ्रेम स्ट्रक्चर बेस्ड हम क्या करते हैं, बिल्डिंग का छत को ढाल देते हैं। आज के टाइम में ज़्यादा चल रहा है, खासकर कॉमर्शियल बिल्डिंग में, ठीक है। अब अगर हमने कहा कि सर आपने जैसे कहा कि सर आप जो स्ट्रक्चर बेस्ड हैं उसमें या तो पिलर या फिर दीवार है, तो छत का भार जो होगा, छत का जो वेट होगा अच्छा खासा, वो किस पे आएगा, या तो वॉल पे आएगा, अगर वॉल है तो वॉल पे आएगा, कॉलम है तो कॉलम पे आएगा, ठीक है। तो वही चीज़ है। छत को आधार प्रदान करने के लिए दीवारें तथा खंभे निर्मित किए जाते हैं। भारी धरनों यानी बीम व छत कैंची यानी रूफ ट्रसेस के सिरों पर तथा बरामदों में प्रवेश द्वारों के लिए स्तंभों का निर्माण किया जाता है। इनका निर्माण दीवारों की भांति ही होता है, ठीक है, दीवारों की भांति ही होता है, परंतु यह आकृति में आयताकार कॉलम आपने देखा होगा, आयताकार, सर्कुलर या और कोई कलर, गोलाकार हो सकता है, वर्गाकार हो सकता है, स्क्वायर, सर्कुलर हो सकता है, रेक्टेंगुलर हो सकता है, आदि बनाए जाते हैं, ठीक है। यह ईंटों या पत्थरों की चिनाई अथवा प्रतिबल सीमेंट कंक्रीट के भी बनाए जाते हैं। दीवारों तथा प्रस्तंभों की मोटाई इन पर पड़ने वाले चल अथवा चल तथा अचल, अचल भार के अनुसार रखी जाती है, ठीक है। अब इसी का इंग्लिश वर्जन है, क्या है देख लेते हैं एक बार। Walls and pillar are built to provide support, support ही तो प्रोवाइड करते हैं रूफ का, टू द रूफ, रूफ का। Pillar are constructed at the end of, pillar जो हम कंस्ट्रक्ट करते हैं वो end of heavy beams and end and roof trusses and for entry doors into verandas. They are constructed like, like, like क्या है, walls, but they are made rectangular हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है, सर्कुलर, किसी भी शेप का बनाया जा सकता है। कॉलम की बात हो रही है। They are also made of the brick और या तो ईंट या ब्रिक और स्टोन मैसनरी और reinforced cement concrete. The thickness of wall and pillar is kept according to the movable and immovable load falling on them, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। डीपीसी में क्या मिलता है सर? डीपीसी में अलग-अलग मार्केट में अलग-अलग डीपीसी के लिए बहुत सारे होते हैं, जैसे आप लोगों ने वो पढ़ा होगा, जैसे रेनफोर्स्ड के लिए आता है डॉक्टर फिक्सिट वगैरह, ऐसे मार्केट में डीपीसी के लिए बहुत सारे आते हैं। अगर नहीं आपको सिंपल एग्जांपल लेना है तो बिटुमिनस का लेप कर देते हैं, ठीक है। एक मिश्रा, एक मिश्रा एक ही मिश्रा है, अच्छा जी।
प्लिंथ का हिंदी मैंने बता दिया, कुर्सी तल, ठीक है। चलिए, आप लोग शर्मा जाते हैं, कमेंट में पढ़ लेता हूँ तो डिलीट कर देते हैं, ठीक तो है। क्वेश्चंस पूछना अच्छी चीज़ है, गुड हैबिट है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब पांचवा अगर हम बात करें यहाँ पे तो सर डॉट या लिंटल, आपने देखा होगा बहुत कंफ्यूजन रहता है कि सर आर्चेस और लिंटल में क्या डिफरेंस होते हैं। इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम वगैरह में डिफरेंसेस पूछ लिया जाता है इससे, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे डाट या मेहराब, ठीक है, इसी को डाट या मेहराब हम कहते हैं। आर्चेस दीवालों में खुले द्वारों को पाटने के लिए वक्राकार आकृति में चिनाई करके जो व्यवस्था की जाती है, वक्राकार, ध्यान देंगे इस तरीके से, ठीक है, डाट या मेहराब कहलाती है। आकृति के अनुसार डॉट जो है अनेक प्रकार की होती हैं, जैसे सेमी सर्कुलर, ठीक है, सर्कुलर भी हो सकती है, ठीक है, समबाहु त्रिभुज हो सकता है, दीर्घबाहु हो सकता है, दीर्घ वृत्ताकार हो सकता है, परवलयाकार हो सकता है, पैराबोलिक हो सकता है इत्यादि का, यानी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आर्चेस हो सकते हैं, उनका जो शेप है वो अलग हो सकता है, ठीक है। अगर हम बात करें इसी में आर्चेस, लिंटल, अब देखेंगे इसमें डिफरेंट टाइप के हमें शेप मिल रहे हैं, ठीक है, अर्ध गोलाकार हो सकता है, वृत्ताकार हो सकता है, समबाहु हो सकता है, दीर्घ वृत्ताकार, परवलयाकार इत्यादि ये शेप हमें किसमें मिलते हैं, आर्चेस में। जबकि लिंटल में ध्यान देंगे, लिंटल क्या है, दीवारों में, दीवारों में छोड़े गए खुले द्वारों जैसे दरवाजा, खिड़की आदि को पाटने के लिए तथा चिनाई ऊपर उठाने के लिए इसके ऊपर जो एक विशेष हॉरिजॉन्टल पट्टी डाली जाती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हॉरिजॉन्टल है, ठीक है ना, उसको लिंटल कहते हैं। यह लकड़ी का पाटा हो सकता है, पत्थर की पट्टी हो सकती है जो आप लोगों ने देखा होगा पट्टियां, या फिर RCC सीमेंट कंक्रीट का बना सकते हैं जिसे सरदल भी कहते हैं। तो आप लोगों ने देखा यहाँ पे कि सर आर्चेस जो है वो डिफरेंट क्या हो सकते हैं, शेप के हो सकते हैं, बट लिंटल क्या है, हमेशा और हमेशा क्या होगा, एक क्षैतिज पट्टी के रूप में डाली जाती है। बड़ा एग्जाम्पल ये बहुत ही आप लोगों ने देखा भी होगा, बड़ा सिंपल है। जब दरवाजा बनाया जाता है, खिड़की बनाई जाती है, तो उसके ऊपर क्या करते हैं, सरिया डाल के कंक्रीट की कॉस्टिंग की जाती है, उसके बाद फिर ईंट की क्या करते हैं हम, जुड़ाई करते हैं, उसी को हम लिंटल बोलते हैं।
ठीक है, आई होप आपको समझ में आया होगा। एक बार आप सब लोग कम से कम लाइक तो कर दीजिए, जितने लोग हैं सारे के सारे लाइक तो कर दें। ठीक, आप चलिए आर्चेस एंड लिंटल का इंग्लिश यहाँ पे वर्जन है, क्या है यहाँ पे आर्चेस अगर हम बात करें, the arrangement made by masonry in a curve shape to bridge the open door in the wall is called stop या आर्चेस। ये क्या हो सकते हैं, डिफरेंट शेप के हो सकते हैं, जिसमें हमने क्या कहा, सेमी सर्कुलर हो सकता है, सर्कुलर शेप में भी हो सकता है, इक्विलेटरल हो सकता है, एलिप्टिकल हो सकता है, पैराबोलिक हो सकता है। आर्चेस का ये क्या है, शेप है। ठीक, दूसरा लिंटल, लिंटल अभी जस्ट हमने बताया कि लिंटल क्या है, ये भी एग्जाम्पल है, स्पेशल हॉरिजॉन्टल बार्स इसमें प्रोवाइड किए जाते हैं, दैट आर पुट ऑन, जो रखा जाता है, ठीक है, top of the door, door के ऊपर, विंडो के ऊपर, ठीक, टू ब्रिज देम यानी उसको ब्रिज करता है, and to lift the masonry, masonry काम को हम फिर ऊपर एक्सटेंड करते हैं, ईंट की जुड़ाई करते हैं। They are called lintel. It is made, ये बना होता है वुडन का भी हो सकता है, वुडन की लकड़ी का, या स्टोन का स्लैब हो सकता है, या RCC सीमेंट हो सकता है, कंक्रीट हो सकता है। ठीक है, यही ज़्यादा यूज किया जाता है। ये क्या है, ज़्यादा यूज किया जाता है RCC सीमेंट कंक्रीट। ठीक है, छड़ डाल के कंक्रीट को फिक्स कर दिया जाता है, तो ये ज़्यादा यूज किया जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आता है छठवां फर्श। छठवां क्या है, फर्श, फ्लोर। सिंपल सी बात है, जो नीचे क्या है हमारा जो फर्श होता है उसी की हम बात करेंगे। फर्श क्या होता है कि भूमि तल से, ग्राउंड लेवल से कुछ ऊपर प्लिंथ यानी कुर्सी के पास जो समतल ठोस प्लेटफॉर्म बनाया जाता है। ठीक है, ठोस ही तो रहता है, बढ़िया। हम क्या करते हैं, स्टोन पत्थर वगैरह लाते हैं, उसको क्या करते हैं, कूट कूट के जो है हार्ड कर लेते हैं, ताकि वो पानी वगैरह में क्या है फिर बाद में बैठे ना, स्लाइड ना हो। ठीक है, तो हमने क्या कहा कि ऐसे प्लेटफॉर्म बनाया जाता है सॉलिड, जिसको हम क्या कहते हैं, फर्श कहते हैं। सिंपल सी बात है। भवन की ऊपरी मंजिलों के लिए अलग-अलग फर्श डाले जाते हैं, जो इसको कई तलों में विभक्त करते हैं। मल्टीपल क्या करते हैं, फ्लोर में इसको डिवाइड कर देते हैं। भूमिगत के पास वाला फर्श यानी जो ग्राउंड लेवल वाला फर्श होता है, वाला फर्श क्या कहलाता है, ग्राउंड फ्लोर कहलाता है। यानी जो जमीन के कांटेक्ट में फ्लोर है, यानी जो इस पे क्या है, जो ग्राउंड लेवल पे है वो हमारा ग्राउंड लेवल कहलाएगा और ग्राउंड फ्लोर कहलाता है। इसके ऊपर वाला जो फर्श होता है उसको हम अपर फ्लोर यानी ऊपरी फर्श कहते हैं, ठीक है। जैसे first floor, second floor, third floor, fourth floor, ये सारे हमारे क्या है, इसके ऊपर जो छत की कास्टिंग होगी, जो छत होगा उसको हम अपर फ्लोर कहेंगे, ठीक है। एक फ्लोर का मतलब क्या है कि स्पेस चलने के लिए, ठीक है, छत को हम बोल रहे हैं। फ्लोर का मतलब वहां पे हम कह सकते हैं छत, किस पे, ग्राउंड लेवल के ऊपर ऊपर, अगर ग्राउंड लेवल पे है तो ग्राउंड फ्लोर कहेंगे, ठीक। और अगर भूमि तल से, ग्राउंड लेवल से नीचे है, ग्राउंड लेवल से अगर नीचे है, अगर हमारा भूमि तल से नीचे बनाया गया अगर फर्श, अगर नीचे हम फर्श बना दिए हैं तो उसको हम बेसमेंट फ्लोर कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, बेसमेंट फ्लोर कहते हैं। फर्श क्या है, लकड़ी, ईंट, पत्थर, सीमेंट, कंक्रीट के बनाए जाते हैं। फर्श जो फ्लोर है वो साफ, समतल, कठोर, सुंदर, टिकाऊ, सस्ते तथा सील रोधक यानी डैम प्रूफ होने चाहिए। सही बात है, ठीक है। अब देखिए इसी का इंग्लिश वर्जन, इंग्लिश वर्जन, ठीक। अब देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ पे the flat solid platform made near the plinth, plinth के जो पास में बनाया जाता है, slightly above the ground floor, जो ग्राउंड फ्लोर है, ग्राउंड लेवल है, उससे क्या है, ग्राउंड लेवल से ऊपर बनाया जाता है, इज कॉल्ड फ्लोर। इसको हम क्या कहते हैं, फ्लोर कहेंगे, ठीक है, फर्श। डिफरेंट फ्लोर आर लेड, बिछाया जाता है, for the upper floor of the building which is divided in in divided it into several part, ठीक है, सेवरल फ्लोर कहेंगे हम। The floor near the ground floor, जो फ्लोर होगा ग्राउंड फ्लोर के नियर में, that is called ground floor, ठीक। All the floors above these are are called upper floors कहलाएगा। द फ्लोर बिल्ट एबव, ठीक, बिल्ट बिलो, यानी जो फ्लोर को हम बनाते हैं किसके बिलो, ग्राउंड लेवल के नीचे बनाते हैं, इज कॉल्ड बेसमेंट। क्या कहलाता है, बेसमेंट कहलाता है। ग्राउंड लेवल के नीचे बेसमेंट, ग्राउंड लेवल पे ground floor, ground floor, ground floor के ऊपर क्या कहलाएगा, अपर फ्लोर कहलाता है। ध्यान देंगे, तीनों में डिफरेंस पूछ सकता है एग्जाम में।
विकास कुमार सर स्पीड में पढ़ाइए, मैं सुपर ट्रेन, मैं राजधानी एक्सप्रेस की तरह पढ़ाऊँगा, मैं राजधानी एक्सप्रेस हो जाता हूँ। स्पीड सर कितनी स्पीड चाहिए? स्पीड की कुछ वेलोसिटी कुछ तो होगी ना, वेलोसिटी भी लिख दो आप, किस वेलोसिटी से मुझे बढ़ना है। चलिए इसके बाद क्या है, रूफ छत पे पहुँच गए हैं। वर्षा से, धूप तथा ठंड से बचने के लिए कमरे की दीवारों के ऊपर छत डाली जाती है। छत की बात हो रही है। यह भवन के फर्श पर सबसे ऊपरी संरचना होती है। छतें निम्न दो प्रकार की होती हैं, ध्यान से सुनेंगे, यहाँ पे इंपॉर्टेंट टर्म है कि छतें दो टाइप्स की होती है, ठीक है। आपने केवल एक देखा हुआ है, ज्यादातर कौन सा देखा हुआ है आपने देखा है समतल यानी फ्लैट। अब समझेंगे जब छत का ढाल, ये इंपॉर्टेंट टर्म है कि हमने क्या कहा कि जब रूफ की ढाल यानी स्लोप 10 डिग्री या उससे कम होती है, ठीक है, स्लोप जो है बहुत हल्का सा है, मतलब 10 डिग्री या उससे कम में, तो उसको हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे चपटी छत उसको कहेंगे या फिर समतल हम कहेंगे। जब छत का ढाल 10 डिग्री अथवा इससे कम होता है इसे चपटी छत कहते हैं। चपटी छत का खुला तथा समतल स्थान सोने बैठने इत्यादि के काम आता है, अतः यह छत आवासीय भवनों के लिए अधिक बनाई जाती है, रेसिडेंशियल बिल्डिंग के लिए ज़्यादा बनाया जाता है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। इसी का इंग्लिश वर्जन है कि जब हम स्लोप का एंगल क्या करते हैं 10 डिग्री या उससे कम में लेते हैं तो वो क्या कहलाती है, इस टाइप की हमारी जो रूफ होती है वो कैसा होती है, फ्लैट कहेंगे, ठीक है, फ्लैट या लेवल। चलिए अब यहाँ पे क्या है, स्लोपी या पेंट रूफ, ठीक है, रूफ। ढालू, ढालू का मतलब क्या है कि तिरछा, ठीक है, ढालू का मतलब क्या है, स्लोप वाली, जहाँ पे ऐसी छत यानी जब छत का ढाल 10 डिग्री से अधिक होता है, इससे ज्यादा हो जाएगा, तब हम क्या कहेंगे कि यह ढाल या तिरछी छत कहलाती है, ठीक है। ढालू छतें जो होती हैं वो चौड़े पाटों तथा अधिक वर्षा वाले स्थानों के लिए बनाई जाती है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, बारिश हो जा रही है, बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी है बारिश की, रेनफॉल की, वहाँ पे ढालू, ठीक है ना। पहाड़ी इलाकों में आप लोगों ने देखा होगा अक्सर कैसा बनाया जाता है, ढालू ही बनाया जाता है, ठीक है। या फिर जहाँ पे बर्फ गिर रहा है, ठीक है, बर्फ गिरेगा, फ्लैट बनाएंगे तो जमता चला जाएगा, ऐसे क्या होगा, इधर से और इधर से क्या होगा, स्लाइड हो जाएगा बर्फ, तो हमारा जो बर्फ का जो लोड है वो छत पे क्या है, नहीं आएगा, ठीक है। अब देखिए, अब हमने क्या कहा कि ढालू होने के कारण इन छत पर वर्षा जल तथा हिमपात रुकता नहीं है, रुकेगा ही नहीं, स्लाइड हो जाएगा और शीघ्र नीचे गिर जाता है। ये छतें चपटी छतों से काफी हल्की तथा सस्ती पड़ती हैं और अधिकतर जो इंडस्ट्रियल शेड होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा जहाँ पे कारखाने वगैरह होते हैं, ऊपर बिल्कुल ऐसे करके क्या किया जाता है, मेटल का सीट बना दिया जाता है, ठीक है ना, ज़्यादातर वहाँ पे यूज होता है। तो आप लेंगे ना, और पहाड़ी क्षेत्रों में तो होता ही है, ठीक है, जहाँ पे बर्फबारी वगैरह होती है। तो ये हम लोगों ने क्या किया, क्लासिफिकेशन किया कि स्लोपी और फ्लैट हम क्या कहेंगे, स्लैब किसको कहेंगे, ठीक है। बुलेट की ट्रेन से, बुलेट की स्पीड से पढ़ाओ। अच्छा सर एग्जाम कब होगा विकास, पता नहीं यार कब होगा। अजीत कहाँ जाना है? बुलेट ट्रेन, बुलेट ट्रेन पहले आ जाए उसके बाद फिर देखते हैं स्पीड, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया कि जो छतें हैं हमारी, ये हम क्या पढ़ रहे हैं, यहाँ पे डिफरेंट पार्ट ऑफ बिल्डिंग पढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने देखा डीपीसी क्या होता है, फाउंडेशंस क्या होते हैं, प्लिंथ क्या होते हैं। इसके बाद हम लोगों ने फ्लोर के बारे में देखा, फिर हमने यहाँ पे स्लैब के बारे में देखे। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हम लोगों ने यहाँ पे पार्ट के बारे में डिस्कस किया। नेक्स्ट लेक्चर में भी हम क्या करेंगे, यहीं से कंटिन्यू करेंगे और भी पार्ट के बारे में हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। हिमांशु कुमार आपकी स्पीड सही है सर, बिल्कुल स्पीड सही है। Vikas Kumar exam. Okay student, मिलते हैं कल शाम को पाँच बजे इसी टाइम पे, तब तक के लिए बाय बाय। आप लाइक, जितने लोग हैं सबसे पहले लाइक कर दें और शेयर करें अपने जितने भी फ्रेंड्स वगैरह सर्किल में हैं, आप उनको भी शेयर करें। ऐसा नहीं है कि थ्योरेटिकल है तो इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप जानते हैं कि यूपीबीटी में कुछ भी असंभव नहीं है।
Okay student, bye bye, मिलते हैं कल पाँच बजे इसी टाइम पे, तब तक के लिए थैंक यू। बिल्कुल चलेगी, खुश रहिए। कर दिया sir, thank you Indresh, okay bye.